हेलो दोस्तों मैं हूँ अभिशेक और आज हम बात करेंगे एक ऐसे कुशिन के बारे में जो कि बहुत सारे लोगों ने पूछा अभी तक और ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि साम्संग का एक फ्लैक्षिप फोन जो 2014 में उन्होंने लॉंच किया था उसकी प्राइस जो है अभ था हाला कि ओवराल ग्लोबली ये फोन थोड़ा सा फेलियर हो गया था और एंडिया में भी इतना व्यादा बिका नहीं तो एस फाइब के बाद स्याम्संग ने एस सिक्स लांच किया जो कि थोड़ा और बहतर रहा और उसके बाद एस सेवन ने तो बिलकुल उनके सारे रि इस फोन की स्पेसिफिकेशन को देखूँ तो इस फोन में आपको 5.1 यानि कि 5.1 इंच का डिस्प्ले मिलता है जो कि फुल एश्टी डिस्प्ले है और साथी साथ इस फोन की जो स्पेशल बात है जो इस फोन को बाकी और फोन से थोड़ा अलग कर देती है और बहतर बना द देंगे तो कुछ नहीं होगा और यह फोन चलता रहेगा इसी के साथ इस फोन के अंदर जो बाकी चीज़े हैं उनके बारे में बात करते हैं इस फोन के अंदर आपको एक्जोन का सीप्यू मिलता है जो की सैमसंग का खुद का है साथ इसाथ डिस्प्ले बहुत अच्छा मि जो कि global variant मिलता था हाला कि इंडिया में मेरे ख्याल से exonus version ही जो है वो आया है और वो भी कोई बुरा नहीं है performance के मामले में तो किसी बी तरह की problem आपको performance related तो नहीं होनी चाहिए अगर आपकी usage बहुत ज्यादा high नहीं है यानि कि अगर आप power user नहीं है या फिर अगर आप बह ज्यादा कुछ खाफ नहीं रहती है उपर से Samsung का जो TouchWiz UI इसमें मिलेगा आपको वो थोड़ा सा phone को दीरे-दीरे slow तो बना ही देगा यह तो पक्की बात होने ही वाली है लेकिन overall देखा जाए तो यह phone कोई बुरा नहीं है 15,000 रुपे में लेकिन अगर हम competition से compare करें तो क्या इस phone में आपको अच्छी बाते मिलती हैं क्या बुरी बाते मिलती हैं उनके बारे में बता देते हैं तो Samsung S5 में जो आपको waterproof या water resistant feature जो actually में आपको मिलता है वो आपको बाकी 15,000 रुपे के phones में नहीं मिलेगा जैसे कि Samsung J7 की अगर हम बात करें तो वो इसके आसपास आजाए और उस case में J7 आप ले सकते हैं अगर आपको बहतर hardware चाहिए क्योंकि इसमें आपको definitely J7 में बहतर hardware मिलेगा अगर आप Samsung S5 से उसे compare करेंगे तो इसी के साथ जो और phone जो market में है वो है जैसे कि Moto G4 Plus अब Moto G4 Plus से अगर आप Samsung S5 को compare करेंगे तो S5 2014 का phone है Moto G4 Plus अभी launch हुआ है ज अगर Moto G4 Plus की बात करेंगे तो उसमें आपको बहतर camera मिलेगा और hardware कोई problem नहीं है hardware में कोई दिक्कत नहीं है unless आप heavy user है तो आपको Moto G4 Plus में कोई दिक्कत नहीं होगी camera के रिवलेट्स अच्छे आएंगे लेकिन आप अगर heavy gaming करेंगे heavy multitasking करेंगे तो phone hang होगा lag होगा दुनिय आसपास आजाता है और इस तरह से देखा जाए तो Moto X Play कोई बुरा नहीं है phone और उसमें आपको camera भी बढ़िया मिलता है तो S5 से बहतर camera आपको Moto X Play मिल जाएगा लेकिन hardware अगें आसपास ही आजाता है और मेरे ख्याल से Samsung का जो Exynos वाला hardware है वो बढ़िया है लेकिन अगर हम UI की बात करें तो UI यहां पर सबसे ज़्यादा slow होने वाला है अगर हम इसके Android version की बात करें तो Android version जो Samsung S5 में आया था वो था KitKat जबकि अभी March Mellow का अप्ग्रेड आ चुका है इंडिया में यानि कि अगर आपको Samsung S5 आपने लिया है और KitKat आपके पास उस phone में आया है नई phone में तो उस case में आप phone को अप्डेड कर सकते हैं और Marshmallow उसमें पा सकते हैं इसी के साथ और चीज़ों की बात करें तो इसमें noise cancellation में मिलता है सब चीज़ मिलता है camera की बात करें तो 16MP का camera मिलता है S5 में S5 का camera कोई बुरा नहीं है अच्छी camera की clarity आपको मिल जाती है लेकिन अगर आप Moto G4 Plus से compare करेंगे तो Moto G4 Plus की camera clarity definitely बहतर है S5 से तो overall दिखा जाए तो Samsung Galaxy S5 एक अच्छा option है अगर आपको Samsung का phone लेना है साथी साथ Samsung की जो after search service है वो थोड़ी बहतर है बाकी और company से तो उस case में भी आप S5 को ले सकते हैं लेकिन एक चीज़ जान लीजे कि ये phone समय के साथ slow हो जाएगा थोड़ा lag करेगा अगर आप उस lag को बरदाश कर सकते हैं और Samsung TouchWiz UI के साथ जी सकते हैं तो आप Samsung S5 ले सकते हैं इसी के साथ मैं इस वीडियो को समप करूँगा अगर आपको कोई भी queries और questions हैं जो अभी रह गए हैं Samsung S5 के बारे में detail में मिल जाएंगे जो आप पर सकते हैं उसके बाद भी अगर कोई query हो तो आप comment section में नीचे लिख सकते हैं तो बहुत बहुत शुक्री आपका इस वीडियो को देखने के लिए अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो like button दबाईए अगर आपको इस तरह के वीडियो और देखने हैं तो subscribe button दबाईए और subscribe कीजे मान चैनल को बहुत बहुत शुक्री आपका इस वीडियो को